हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम आपसे Bharat Electronics Limited कंपनी में आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, ये vacancy Government of India enterprise under the Ministry of Defence की तरफ से ये वैकेंसी आई हुई है। तो चलिए दोस्तों, इस वैकेंसी के बारे में बात करते हैं डिटेल से। तो इसमें दोस्तों, ये वैकेंसी में ऑर्गेनाइजेशन का नाम Bharat Electronics Limited है। एंड इसमें पोस्ट की डिटेल देखें तो इसमें दो पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है दोस्तों, जिसमें से पहली पोस्ट है Engineering Assistant टेन के लिए एंड दूसरी है टेक्निकल के लिए सी के लिए। तो दोस्तों, इसमें इंजीनियरिंग के लिए Diploma in Engineering of a recognise institute of at least three years के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। इसमें तीन तरह की पोस्ट रखी गई हैं, जिसमें से पहली है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए, जिसके लिए चौदह वैकेंसीज दी गई हैं दोस्तों, एंड दूसरी है मैकेनिकल के लिए, जिसके लिए दस वैकेंसी है, एंड इलेक्ट्रिकल के लिए एक वैकेंसी रखी गई है। दोस्तों, इसमें कोई भी एक्सपीरियंस की मांग नहीं की गई है। एंड बात करें इसमें कैटेगरी वाइज वैकेंसीज को कैसे डिवाइड किया गया है, तो दोस्तों इसमें you are के कैंडिडेट के लिए तेरह, ई डब्ल्यू एस के लिए दो, ओ बी सी के लिए छः, एस सी के लिए तीन एंड एस टी के कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसीज रखी गई हैं। एंड दोस्तों, पर बात करें यहाँ पे पर मंथ सैलरी की कि इसमें पर मंथ सैलरी कितनी दी जानी है, तो इसमें नब्बे हज़ार की पर मंथ सैलरी यहाँ पे निर्धारित की गई है। दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे टेक्निकल सी के लिए, तो इसके लिए qualification S S L C plus I T I plus one year apprenticeship और तीन साल नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट कोर्स के कैंडिडेट इस फॉर्म को सबमिट करने के लिए एलिजिबल हैं। दोस्तों, इसमें तीन तरह चार तरह के पोस्ट रखे गए हैं, जिसमें से पहला है इलेक्ट्रो मैकेनिक के लिए, जिसके लिए सत्रह वैकेंसी दी गई है, फिल्टर के लिए तीन, मैकेनिस्ट के लिए छः एंड वेल्डर के लिए एक वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों, इसमें भी कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। एंड बात करें इसमें कैटेगरी वाइज वैकेंसीज को कैसे डिवाइड किया गया है, तो इसमें you are के कैंडिडेट के लिए तेरह, ई डब्ल्यू एस के लिए दो, ओ बी सी के लिए सात, एस सी के लिए चार एंड एस सी के कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसीज रखी गई हैं। दोस्तों, इसमें पर मंथ की सैलरी मैक्सिमम बयासी हज़ार पर मंथ की रखी गई है। एंड दोस्तों, अब बात करें इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की कि इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कितना रखा गया है, तो दोस्तों इसमें कैंडिडेट का मस्ट इंडिया का सिटीज़न होना चाहिए। एंड दोस्तों, इसमें बात करते हैं अब एज लिमिट की, कि इस वैकेंसी में एज लिमिट कितनी मांगी गई है, तो इसमें ई ए टी के लिए मैक्सिमम अट्ठाईस साल एंड टेक्निकल के लिए यहाँ पे अट्ठाईस साल की एज लिमिट रखी गई है। दोस्तों, इसमें पर मंथ यानी छः महीने का यहाँ पे ट्रेनिंग का ड्यूरेशन का समय रखा गया है, जिसमें कैंडिडेट को पर मंथ दस हज़ार की सैलरी भी दी जानी है।
दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे अपर एज लिमिट की, कि इस वैकेंसी में अपर एज लिमिट कितनी रखी गई है। तो दोस्तों, यहाँ पे ओबीसी के कैंडिडेट के लिए तीन साल, एससी के कैंडिडेट के लिए पाँच साल एंड पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे चार दस साल की एज लिमिट निर्धारित की गई है। चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं कि इसमें कैंडिडेट का कितने परसेंट यहाँ पे क्वालिफिकेशन की डिमांड की गई है। तो इसमें इंजीनियरिंग के लिए general, EWS and OBC के कैंडिडेट के लिए सिक्सटी परसेंट अग्रेड मार्क्स से क्वालिफाइड होना चाहिए and S C S T and P W D के कैंडिडेट के लिए maximum fifty percent aggregate marks से क्वालिफाइड होना चाहिए। एंड टेक्निकल के लिए general, E W S and O B C के कैंडिडेट के लिए sixty percent aggregate marks and S T S C and P W D के कैंडिडेट के लिए फिफ्टी परसेंट अग्रेड मार्क्स से कैंडिडेट को कोर्स क्वालिफाइड होना चाहिए। दोस्तों, इसमें कोई भी एक्सपीरियंस की मांग नहीं की गई है। दोस्तों, चलिए अब देख लेते हैं यहाँ पे कि एप्लीकेशन फ़ी कितनी ली जा रही है। तो इसमें जनरल, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट से तीन सौ रुपये की एप्लीकेशन फ़ी ली जा रही है दोस्तों। And S C S T and P W D के कैंडिडेट से कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं ली जा रही है। एंड दोस्तों, ये application fee non refundable application fee होगी। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं यहाँ पे कि आप इसके फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप अपने फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। एंड साथ में इसमें notification की लिंक भी मिल जाएगी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसके थ्रू आप इस वैकेंसी की सारी डिटेल ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, बात करें इसमें Important Date की कि इस वैकेंसी में Important Date क्या रखी गई है। तो दोस्तों, इसका फॉर्म सबमिट होना स्टार्ट हो गया है एंड इसके फॉर्म को सबमिट करने की लास्ट डेट यहाँ पे तीन फरवरी 2021 की रखी गई है। तो दोस्तों, आप इसके फॉर्म को तीन फरवरी 2021 तक सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इसके फॉर्म को सबमिट करने के लिए एलिजिबल हों तो ज़रूर आप इसके फॉर्म को सबमिट कीजिए। Thank you for watching and listening.